नमस्कार दोस्तों, मैं Ramchandra Singh Bajya आप सभी का आपके ही यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूं। दोस्तों आज है 12 जून 2020 और आज Hindalco Industries Ltd ने अपने क्वार्टर फोर 2020 और फाइनेंशियल ईयर 2020 के रिजल्ट्स जो हैं वो जारी किए हैं। तो हम अपने इस वीडियो में हिंडाल्को के क्वार्टर फोर 2020 और फाइनेंशियल ईयर 2020 के रिजल्ट्स का डिटेल में विश्लेषण करेंगे तथा साथ में इसकी जो सब्सिडियरी कंपनी है नोवेलिस, ठीक है, उसका जो रेवेन्यू आता है उसके ऊपर भी चर्चा करेंगे इसके रिजल्ट्स के अंदर ही। तथा दोस्तों वीडियो के लास्ट में Hindalco Industries Ltd के स्टॉक का सपोर्ट प्राइस जस्ट नीचे और इसका बेस्ट जो सपोर्ट प्राइस है उसके ऊपर भी चर्चा करेंगे तथा वीडियो के लास्ट में Hindalco Industries Ltd के स्टॉक में निवेश के लिए बेस्ट बाय रेंज क्या है उसके ऊपर भी चर्चा करेंगे। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और यदि आप भी शेयर मार्केट में निवेश करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक्स के ऊपर जाकर आप तुरंत ऑनलाइन अकाउंट ओपन कर सकते हैं और अगले दिन से ही निवेश शुरू कर सकते हैं। तो दोस्तों चलो शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों आज देखिए 12 जून 2020 को आदित्य बिरला समूह की मेटल कंपनी हिंडाल्को, उसने देखिए दोस्तों अपना फाइनेंशियल रिजल्ट जो है बीएसई और एनएसई को अपडेट कर दिया है। दोस्तों रिजल्ट जो है उसका एनालिसिस करूं उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा दोस्तों कि आपके लिए मैं रिजल्ट्स का काफ़ी डिटेल के अंदर एनालिसिस भी करता हूं और आपको क्वालिटी स्टॉक्स भी बताता हूं, ठीक है, उस विद सपोर्ट प्राइस। तो दोस्तों प्लीज़ वीडियो को देखिए, लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो दोस्तों प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ में नीचे जो बेल आइकन है प्लीज़ उसे ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको नए वीडियो की नोटिफिकेशन टाइमली मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो जिसके अंदर हम हिंडाल्को के फाइनेंशियल रिजल्ट, देखिए यहाँ कंसोलिडेट जो रिजल्ट है उसके ऊपर चर्चा करते हैं। कंसोलिडेट का मतलब होता है दोस्तों कि हिंडाल्को तथा इसकी जो सब्सिडियरी जो कंपनी है उन सबका एक जगह के ऊपर रिजल्ट एक समेकित रूप से रिजल्ट एक जगह देखा जाए। तो यहाँ बात करते हैं सबसे पहले कंसोलिडेट रिजल्ट्स की। तो देखिए दोस्तों ये हिंडाल्को का कंसोलिडेट रिजल्ट है। सबसे पहले बात करें तो दोस्तों रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस, ठीक है। तो देखिए दोस्तों क्वार्टर फोर 2019 के अंदर कंपनी को 33,745 करोड़ रुपए का रेवेन्यू प्राप्त हुआ था तथा क्वार्टर फोर 2020 के अंदर जो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन था कंपनी का वह दोस्तों घटकर 29,318 करोड़ रुपए रह गया। यानी दोस्तों रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन के अंदर क्वार्टर टू क्वार्टर, देखिए दोस्तों पिछले साल के क्वार्टर फोर की तुलना में इस साल के क्वार्टर फोर के अंदर रेवेन्यू के अंदर तेरह परसेंट की गिरावट देखने को मिली है। जबकि दोस्तों बात कर लेते हैं ईयर ऑन ईयर बेसिस के ऊपर। देखिए फाइनेंशियल ईयर 2019 के अंदर रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन एक लाख तीस हज़ार पाँच सौ बयालीस करोड़ रुपए का था, जो दोस्तों घटकर देखिए रह गया एक लाख, फाइनेंशियल ईयर 2019 के अंदर एक लाख तीस हज़ार पाँच सौ बयालीस से घटकर देखिए फाइनेंशियल ईयर 2020 के अंदर रह गया एक लाख अठारह हज़ार एक सौ चौवालीस करोड़ रुपए। तो यहाँ रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन के अंदर देखिए ईयर ऑन ईयर बेसिस के ऊपर पूरे फाइनेंशियल ईयर के अंदर year year on year basis के ऊपर नौ परसेंट की गिरावट देखने को मिली है। तो देखिए दोस्तों यहाँ रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन के अंदर क्वार्टर टू क्वार्टर तेरह परसेंट की और ईयर ऑन बेसिस साल दर साल नौ परसेंट की गिरावट देखने को मिली है। देखिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं earning before interest tax depreciations and amortisation यानी E B I T D A, ठीक है। इसके अंदर देखिए इसके जो ये मेटल्स हैं, ठीक है, देखिए नोवेलिस दोस्तों, नोवेलिस इसके अंदर क्वार्टर फोर के अंदर देखिए आय हुई नोवेलिस जो मेटल है उससे कंपनी को क्वार्टर फोर 2019 के अंदर पच्चीस सौ सत्रह करोड़ रुपए की। दोस्तों इस साल के क्वार्टर फोर के अंदर यह बढ़कर हो गई सत्ताईस सौ तिहत्तर करोड़ रुपए, यानी दोस्तों इसके अंदर दस परसेंट की ग्रोथ देखने को मिली, यह बहुत अच्छी बात है। और दोस्तों फाइनेंशियल ईयर 2019 के अंदर नोवेलिस के अंदर देखिए जो टोटल जो इनकम हुई, अर्निंग हुई, वह नौ हज़ार पाँच सौ पैंसठ करोड़ रुपए की हुई तथा यह बढ़कर फाइनेंशियल ईयर 2020 के अंदर दस हज़ार चार सौ पैंतीस करोड़ रुपए की हो गई। यहाँ यानी यहाँ साल दर साल या ईयर ऑन ईयर बेसिस के ऊपर भी नौ परसेंट की वृद्धि देखने को मिली है नोवेलिस मेटल के अंदर। तो यहाँ दोस्तों ये एक बहुत ही पॉजिटिव बात है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं इसके एल्यूमिनियम सेगमेंट की। देखिए क्वार्टर फोर 2019 के अंदर एल्यूमिनियम से जो इनकम हुई वह एक हज़ार दस करोड़ रुपए की हुई और यह बढ़कर इस साल के क्वार्टर फोर के अंदर हो गई एक हज़ार उनचालीस करोड़ रुपए, यानी दोस्तों इसके अंदर भी लगभग तीन परसेंट की वृद्धि देखने को मिली। तथा दोस्तों फाइनेंशियल ईयर 2019 के अंदर एल्यूमिनियम से जो अर्निंग हुई वो पाँच हज़ार छियानवे करोड़ रुपए की हुई, ठीक है, जो बढ़कर दोस्तों पाँच हज़ार छियानवे करोड़ रुपए से बढ़कर सॉरी यहाँ बढ़ी नहीं, सॉरी फ्रेंड्स, देखिए एल्यूमिनियम के अंदर ईयर ऑन ईयर बेसिस के अंदर देखिए फाइनेंशियल ईयर 2019 के अंदर जो अर्निंग है एल्यूमिनियम से वो पाँच हज़ार छियानवे करोड़ रुपए, जो फाइनेंशियल ईयर 2020 के अंदर घटकर दोस्तों तीन हज़ार सात सौ उनतीस करोड़ रुपए रह गई, यानी इसके अंदर सत्ताईस परसेंट की गिरावट देखने को मिली, जबकि दोस्तों क्वार्टर टू क्वार्टर इसके अंदर तीन परसेंट की जो है वृद्धि देखने को मिली थी। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कॉपर के ऊपर, ठीक है, कॉपर के अंदर देखेंगे तो देखिए दोस्तों क्वार्टर फोर 2019 के अंदर जो अर्निंग हुई वो तीन सौ तिहत्तर करोड़ रुपए की हुई, जो बढ़कर क्वार्टर फोर 2020 के अंदर चार सौ छह करोड़ रुपए हो गई, यानी इसके अंदर देखिए दोस्तों नौ परसेंट की वृद्धि देखने को मिली। जबकि पूरे साल फाइनेंशियल ईयर 2019 के अंदर देखिए दोस्तों आय थी सोलह सौ तिरासी करोड़ रुपए की, जो फाइनेंशियल ईयर 2020 के अंदर घटकर बारह सौ छिहत्तर करोड़ रुपए हो गई, यानी इसके अंदर भी चौबीस परसेंट की गिरावट देखने को मिली। तो दोस्तों कॉपर के अंदर भी देखिए क्वार्टर टू क्वार्टर नौ परसेंट की वृद्धि देखने को मिली, बट देखिए दोस्तों ईयर ऑन ईयर बेसिस के ऊपर चौबीस परसेंट की गिरावट देखने को मिली। तो ये इसके जो नोवेलिस, एल्यूमिनियम और कॉपर तीन जो सेगमेंट थे इनके बारे में आपको अर्निंग्स जो है E B I T D A जो है मैंने आपको डिस्कस कर दिया है। दोस्तों अब हम देखिए डायरेक्ट यहाँ पे profit loss after tax, direct tax के ऊपर जो प्रॉफिट लॉस है उसके ऊपर बात कर लेते हैं। देखिए दोस्तों प्रॉफिट लॉस आफ्टर टैक्स, देखिए पिछले साल के क्वार्टर फोर के अंदर हिंडाल्को कंपनी को टोटल जो प्रॉफिट, दोस्तों डायरेक्ट मैं यहाँ टोटल प्रॉफिट लॉस के ऊपर आ गया हूँ। देखिए पिछले साल के क्वार्टर फोर के अंदर कंपनी को ग्यारह सौ अठहत्तर करोड़ रुपए का शुद्ध मुनाफा हुआ था दोस्तों, जो घटकर इस साल के क्वार्टर फोर के अंदर छह सौ अड़सठ करोड़ रुपए रह गया। यानी यहाँ quarter to quarter net profit के अंदर दोस्तों तैंतालीस परसेंट की, दोस्तों लगभग तैंतालीस परसेंट की गिरावट देखने को मिली है नेट प्रॉफिट के अंदर क्वार्टर टू क्वार्टर, यानी पिछले साल के क्वार्टर फोर की तुलना में इस साल के क्वार्टर फोर के अंदर तैंतालीस परसेंट की गिरावट देखने को मिली है। दोस्तों बात कर लेते हैं ईयर ऑन ईयर बेसिस के ऊपर। देखिए फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार उन्नीस के अंदर हिंडाल्को कंपनी को कंसोलिडेट रूप में पाँच हज़ार चार सौ पचानवे करोड़ रुपए का शुद्ध मुनाफा हुआ था, जो दोस्तों फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार बीस के अंदर घटकर तीन हज़ार सात सौ सड़सठ करोड़ रुपए रह गया। यानी यहाँ देखिए ईयर और ईयर बेसिस के अंदर नेट प्रॉफिट के अंदर दोस्तों लगभग इकतीस परसेंट की गिरावट देखने को मिली है। तो दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं कि quarter to quarter net profit के अंदर तैंतालीस परसेंट की और ईयर ऑन ईयर बेसिस के ऊपर नेट प्रॉफिट के अंदर इकतीस परसेंट की गिरावट देखने को मिली है। लेकिन दोस्तों आपको बताना चाहूँगा कि ये जो गिरावट है उसका कारण कोविड नाइन्टीन की वजह से जो कंपनी के द्वारा इसकी जो एक्सेस, जो असेट्स क्वालिटी यानी परिसंपत्तियां जो होती हैं उसके अंदर जो गिरावट आती है तो उसको भी दोस्तों बिल्कुल एक इम्पेयरमेंट के रूप में या एक प्रोविजन के रूप के अंदर दिखाते हैं और उसका इम्पैक्ट जो है नेट प्रॉफिट के ऊपर पड़ता है। तो उसकी वजह से दोस्तों यहाँ उस इम्पेयरमेंट की वजह से या यूँ कहे उस एक्स्ट्रा प्रोविजन की वजह से यहाँ दोस्तों गिरावट देखने को मिली है नेट प्रॉफिट के ऊपर। दोस्तों क्वार्टर टू क्वार्टर तैंतालीस परसेंट के अंदर तैंतालीस परसेंट की और ईयर ऑन ईयर बेसिस के अंदर इकतीस परसेंट की गिरावट नेट प्रॉफिट के अंदर जो है देखने को मिली है। लेकिन दोस्तों आपको मैंने एक चीज़ अच्छी बताई है यहाँ पे कि जो ये इसके मेन जो सेगमेंट है नोवेल्स, एल्यूमिनियम और कॉपर, इन तीनों के अंदर देखिए दोस्तों क्वार्टर टू क्वार्टर जो है वृद्धि देखने को मिली है। जबकि इसका जो नोवेलिस्ट जो मेटल है उसके अंदर साल दर साल यानी ईयर ऑन ईयर बेसिस के ऊपर भी वृद्धि देखने को मिली है, जबकि एल्यूमिनियम और कॉपर के अंदर ईयर ऑन ईयर बेसिस के अंदर दोस्तों गिरावट देखने को मिली है। तो कहने का मतलब दोस्तों यह है कि इसका अगर हम रिजल्ट्स की बात करें तो रिजल्ट जो है कंपनी का वो ठीक ठाक है, यानी हम इस रिजल्ट्स को बहुत अच्छा भी नहीं बोल सकते तो बहुत कमज़ोर भी नहीं बोल सकते। करंट जो सिचुएशन है उसके हिसाब से रिजल्ट्स कंपनी ने ठीक ठाक जो है दिया है।
दोस्तों अब बात कर लेते हैं इसके डिविडेंड के ऊपर। देखिए द बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, देखिए the board of directors of the company have recommended dividend of rupees one, देखिए rupees of one that is hundred percent of its face value per share for the year ended March thirty one twenty twenty। यानी दोस्तों कंपनी ने प्रति शेयर एक रुपये के डिविडेंड या लाभांश की घोषणा की है फाइनेंशियल ईयर 2019-20 के लिए। यानी आपको इसके प्रति शेयर के ऊपर एक रुपये का डिविडेंड जो है वो मिलेगा। अब दोस्तों रिजल्ट्स की बात हो गई। रिजल्ट्स कंपनी का जो है करंट जो सिचुएशन है कोरोना वायरस की, उसके अकॉर्डिंग कंपनी का ठीक ठाक जो है वो रहा है, यानी ज़्यादा बुरा भी नहीं रहा है तो अच्छा भी नहीं रहा है। अच्छी बात निकल के आई कि इसके कुछ सेगमेंट्स थे मेटल के, उनके अंदर क्वार्टर टू क्वार्टर उनकी जो अर्निंग है उसके अंदर ग्रोथ देखने को मिली है। दोस्तों अब बात कर लेते हैं इसके जो है फंडामेंटल्स की और चार्ट्स की। दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं कि Hindalco Industries Ltd जो है एक लार्ज कैप कंपनी है, ठीक है। इसी कंपनी के स्टॉक का बावन वीक का हाई दो सौ इक्कीस रुपये बीस पैसे, बावन वीक का जो लो है चौरासी रुपये नब्बे पैसे और स्टॉक का प्राइस टू बुक रेशियो 0.56, यानी दोस्तों स्टॉक जो है अपनी बुक वैल्यू से हाफ प्राइस के ऊपर ट्रेड कर रहा है। और दोस्तों आदित्य बिरला समूह की ये जो मेटल कंपनी है, ठीक है, एक शानदार कंपनी है, विदेशों में भी इसका अच्छा बिजनेस है, तो अपनी बुक वैल्यू से हाफ प्राइस के ऊपर ट्रेड कर रही है। डिविडेंड यील्ड है 0.83% का है, अच्छा है। दोस्तों अब बात करते हैं इसके चार्ट की। दोस्तों ये हमने हिंडाल्को लिमिटेड का, इंडस्ट्री लिमिटेड का वन डे का चार्ट हमने लगा दिया। देखिए आज शुक्रवार को ये स्टॉक जो क्लोज हुआ एक सौ छियालीस रुपये पाँच पैसे के ऊपर, यहाँ एक सौ पैंतालीस पॉइंट नाइन जीरो दिखा रहा है, यानी क्लोजिंग इसकी लगभग एक सौ छियालीस रुपये के लगभग जो है वो हुई है, ठीक है। एक सौ पैंतालीस रुपये नब्बे पैसे या एक सौ छियालीस के ऊपर इसकी क्लोजिंग जो है हो गई है। दोस्तों सबसे पहले सपोर्ट प्राइस देख लेते हैं वन डे के चार्ट के हिसाब से। तो देखिए दोस्तों अभी ये यहाँ पे ट्रेड कर रहा है, तो एक जो अच्छा खासा सो सपोर्ट लेवल्स जो निकल के आ रहा है, पहला जो सपोर्ट लेवल दोस्तों लगभग एक सौ चालीस रुपये का निकल के आ रहा है फर्स्ट सपोर्ट। उसके बाद में देखिए दोस्तों अगर अगला सपोर्ट प्राइस आप निकालना चाहते हैं, एक मजबूत जो सपोर्ट प्राइस निकालना चाहोगे तो वो निकल के आ रहा है दोस्तों एक सौ पच्चीस रुपये के लगभग। दोस्तों एक सौ पच्चीस रुपये के लगभग जो है एक मजबूत जो है सेकंड जो सपोर्ट है वो इसके अंदर जो है निकल के आ रहा है। और दोस्तों अगर आप एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट प्राइस लेना चाहते हैं तो आपको मजबूत जो स्ट्रॉन्ग प्राइस है वो मेरे को यहाँ पे लग रही है एक सौ पंद्रह रुपये के ऊपर। तो दोस्तों यहाँ ये एक सौ पंद्रह रुपये जो है वो इसका सबसे स्ट्रॉन्ग जो सपोर्ट प्राइस है वो हो सकता है, ठीक है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि हमें अगर इस स्टॉक के अंदर निवेश करना है तो हमें किस लेवल्स के ऊपर जो है निवेश करना चाहिए। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप Hindalco Industries Ltd के अंदर करंट सिचुएशन के अकॉर्डिंग अगर आप निवेश करना चाहते हैं दोस्तों, तो आप एक सौ रुपये से लेकर, अगर गिरावट आती है मार्केट में तो 125 से लेकर दोस्तों और 150 के बीच में। अब देखिए दोस्तों, ये काफ़ी बड़ी रेंज मैंने इसलिए दी है क्योंकि मार्केट के अंदर भी काफ़ी ज़्यादा वॉलेटिलिटी है, यानी मार्केट एक प्रकार की न्यूज़ के हिसाब से रिएक्शन करेगा। अभी आज मार्केट जो है फ्राइडे को क्लोज हो गया है, सोमवार को क्या प्रकार की किस प्रकार की न्यूज़ आएगी तो गिरावट आए तो आप बोलोगे कि मैंने तो यहाँ पे 135 का ही दिया था, लेकिन मैंने एक जो पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों इम्पैक्ट हैं उसके हिसाब से मैंने दोस्तों आपको ये रेंज दी है कि अगर आप Hindalco Industries Ltd के अंदर निवेश करना चाहते हैं तो एक सौ पच्चीस रुपये से लेकर 150 के बीच में आप जो है इस स्टॉक के अंदर निवेश कर सकते हैं। और अगर दोस्तों इसके अंदर और भी गिरावट मिलती है तो आप 115 का जो लेवल्स है, ठीक है, जो इसका सपोर्ट प्राइस है, बेस्ट सपोर्ट प्राइस है, उसके अंदर और ज़्यादा इसको एवरेज कर सकते हैं या बाइंग कर सकते हैं। और आने वाले समय के अंदर दोस्तों आप इसके अंदर 125 से 150 के अंदर निवेश करके आने वाले समय में अच्छा रिटर्न या अच्छा प्रॉफिट दोस्तों कमा सकते हैं। दोस्तों यहीं पे मैं अपने इस वीडियो को समाप्त करता हूं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को दोस्तों लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले और साथ में बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। दोस्तों यहीं पे वीडियो समाप्त करता हूं। धन्यवाद, जय हिंद।
वंदे मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम।